Friends, welcome to my youtube channel G S classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में TGT PGT sociology practice set number 102 को सॉल्व करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है, जिसमें हमने पिछले 15 से 20 सालों में पूछे गए एग्जाम, चाहे वह टीजीटी हो या पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर हो या यूजीसी नेट जेआरएफ आदि एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के प्रैक्टिस सेट में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 102 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में जाति की राजनीतिकरण का महत्वपूर्ण स्रोत नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है जाति पंचायत, ऑप्शन नंबर बी है जाति जर्नल, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है जाति अंतर्विवाह और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है जाति संगम यानी कि संघ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जाति जर्नल। भारत में जाति की राजनीतिकरण का महत्वपूर्ण स्रोत जाति पंचायत, जाति अंतर्विवाह तथा जाति संघ है, जबकि यह जाति जर्नल यह भारत में जाति की राजनीतिकरण का महत्वपूर्ण स्रोत नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, पूंजीवादी व्यवस्था में दबाव समूह का निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख कार्य है? पॉइंट नंबर 1 दिया गया है मजदूरी के लिए सौदा करना, पॉइंट नंबर 2 दिया गया है बेहतर कार्य दशाओं की मांग करना, पॉइंट नंबर 3 दिया गया है बेहतर नियोक्ता कर्मचारी संबंधों की मांग करना। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पूंजीवादी व्यवस्था में दबाव समूह के कार्य हैं मजदूरी के लिए सौदा करना, बेहतर कार्य दशाओं की मांग करना और बेहतर नियोक्ता कर्मचारी संबंधों की मांग करना। इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, अमेरिकी संस्कृति और मूल्यों के, के सार की व्याख्या करने वाली कृति डेमोक्रेसी इन अमेरिका का लेखक कौन था? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है Alexis de Tocqueville, option number B है Albert K Cohen, option number C है आर क्लिफर्ड शाह और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है मिल्टन गार्डन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अलेक्सी दे टाकी-, टाकिविले। ठीक है, अमेरिकी संस्कृति और मूल्यों के सार की व्याख्या करने वाले कृति डेमोक्रेसी इन अमेरिका के लेखक अलेक्सी दे टाकिविले थे। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इसकी रचना कब हुई थी? यानी कि, अ, डेमोक्रेसी इन अमेरिकी का रचना कब हुआ था? यह 1835 में हुआ था। कब हुआ था? यह 1835 में की गई थी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, डी थार्नर के अनुसार भारतीय संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कृषक वर्ग को बताता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है मालिक, किसान और मजदूर। ऑप्शन नंबर बी है भूस्वामी, बटाईदार और कृषि श्रमिक। ऑप्शन नंबर सी है जमींदार, काश्तकार और श्रमिक। और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है जोतदार, अधियार और वर्गदार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मालिक, किसान और मजदूर। डेनियल थार्नर ने भारतीय संदर्भ में कृषि वर्गों को मालिक, किसान एवं मजदूर में विभाजित किया है। मालिक सर्वोच्च वर्ग है, दूसरा वर्ग किसानों का है तथा सबसे निम्न स्तर पर मजदूरों का वर्ग है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सरल समाजों की आर्थिक व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे कुछ कथन दिए गए हैं, इन पे हमें विचार करना है। पहला पॉइंट दिया गया है, एक बड़ी संख्या में सरल समाज वर्षानुवर्ष एक ही खेतों पर कृषि करते रहते हैं। पॉइंट नंबर टू दिया गया है, शिकारी एवं संग्राही ही समाज केवल पशुओं के शिकार पर जीवन यापन करते हैं। पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है, तमिलनाडु की नीलगिर पहाड़ियों के भैंस पालक और जम्मू एवं कश्मीर के भेड़ बकरी पालक पशुचारी समुदायों के उदाहरण है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इनमें से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सरल समाज वर्षानुवर्ष तक एक ही खेतों पर कृषि करने के बजाय खेत बदलते रहते हैं, जिसे जो है झूम कृषि कहते हैं। शिकारी एवं संग्राही समाज केवल पशुओं के शिकार पर अपना जीवन यापन करते हैं। तमिलनाडु की नीलगिरी पहाड़ियों के भैंस पालन और जम्मू कश्मीर के भेड़ बकरी पालक पशुचारी समुदायों के उदाहरण है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आर्थिक व्यवहार के निम्नलिखित आर्थिकेतर निर्धारकों में से किस किस ने पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अमेरिका में यक्तिक पूंजीवाद की वृद्धि में योगदान नहीं किया? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है आधिकारी तंत्री यक्तिक विधिक राज की समृद्धि। ऑप्शन नंबर बी है करिश्माई नैतिक पैगंबर या नेता। ऑप्शन नंबर सी है परिवहन और संचार की समृद्धि। और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है प्रोटेस्टेंट नीति शास्त्रीय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि करिश्माई नैतिक पैगंबर या नेता। मैक्स वेबर के अनुसार करिश्माई सत्ता का आधार व्यक्ति की विलक्षण प्रतिभा या विशेषताएं होती हैं, जिन्हें कभी-कभी ईश्वरीय देन मानकर स्वीकार कर लिया जाता है, जैसे बुद्ध, महावीर, गांधी, ईसा मसीह इसके उदाहरण हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने बाजार समर्थन कार्यनीति अपनाई। इसका अर्थ यह है कि भारत ने, पॉइंट नंबर वन दिया गया है इसमें, पॉइंट नंबर वन है कि पॉइंट नंबर वन दिया गया अपना आंतरिक नियामक ढांचा उदार बना दिया। पॉइंट नंबर टू दिया गया प्रशुल्क घटा दिया। पॉइंट नंबर थ्री है उपर्युक्त विनिमय दर नीतियां अपनाई। और पॉइंट नंबर फोर दिया गया है विदेशी निवेशकों को अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने दिया। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो इन कथनों में कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ये चारों कथन जो है सही हैं। भारत में जो है, भारत में क्या है कि सॉरी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है आ, क्या हुआ था भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने बाजार समर्थन कार्यनीति में भारत ने आंतरिक कर ढांचा को जो है उदार टैक्स में कमी, व्यवहारिक विनिमय दर तथा विदेशी निवेशकों के लिए अर्थव्यवस्था के दरवाजे जो है खोले थे। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में नियंत्रित योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था की कौन कौन सी मुख्य विशेषताएं हैं? पॉइंट नंबर वन दिया गया है गरीबी हटाओ की राजनीति। पॉइंट नंबर टू दिया गया है भूमि सुधार जैसी गरीबी प्रतिकारक नीतियां। पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है कृषि उत्पादन के पीछे राज्य का बल लगाना। और पॉइंट नंबर फोर दिया गया है सार्वजनिक क्षेत्र की आर्थिक इकाइयों के माध्यम से अर्थव्यवस्था नियंत्रित करना। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था, गरीबी हटाओ, भूमि सुधार, गरीबी हटाओ, भूमि सुधार जैसी गरीबी प्रतिकारक नीतियां, कृषि उत्पादन के पीछे राज्य का बल लगाना और सार्वजनिक क्षेत्रों की आर्थिक इकाइयों के माध्यम से अर्थव्यवस्था नियंत्रित करना, ये जो है भारत में नियंत्रित अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताएं हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, एल्मो रोपर ने उद्योगों में कार्य के प्रति अभिप्रेरण बढ़ाने के लिए चार प्रोत्साहनों को गिनाया है। प्रथम तीन प्रोत्साहन हैं सुरक्षा, उन्नति एवं मानवीय गरिमा। चौथा प्रोत्साहन क्या है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है संबंधन की अनुभूति, ऑप्शन नंबर बी है तादात्म्य की अनुभूति, ऑप्शन नंबर सी है विश्वास की अनुभूति और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है उपयोगिता की अनुभूति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयोगिता की अनुभूति। एल्मो रोपर के अनुसार उद्योगों में कार्य के प्रति अभिप्रेरणा बढ़ाने के लिए चार प्रोत्साहनों को गिनाया गया है। वे सुरक्षा है, सुरक्षा, उन्नति, मानवीय गरिमा एवं उपयोगिता की अनुभूति है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, काम के रूप में लोहार कार्य निम्नलिखित में से किस एक के अंतर्गत आता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है आदिम कला, ऑप्शन नंबर बी है श्रेणी पद्धति, ऑप्शन नंबर सी है पूंजीवाद समर्थन प्रणाली और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है घरेलू उत्पादन प्रणाली। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि घरेलू उत्पादन प्रणाली। काम के रूप में लोहार कार्य घरेलू उत्पादन प्रणाली के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो को पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे हमारे अभी तक जितने भी प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए गए हैं उन सभी के पीडीएफ जो है अवेलेबल है, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक हमारे चैनल पर आप लोगों के लिए यूपी UP PGT GIC या सोशियोलॉजी से रिलेटेड टोटल 100 प्लस जो है प्रैक्टिस सेट अवेलेबल हो गए हैं। यदि आप एग्जाम से पहले इन प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं तो आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। और फ्रेंड्स, यदि आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं तो आप रेगुलर शाम को कंडक्ट होने वाले मॉक टेस्ट को भी दे पाएंगे। रेगुलर शाम को हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों के लिए फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो है कंडक्ट करवाया जा रहा है। ठीक है, तो आप लोग जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें और रेगुलर शाम को एक मॉक टेस्ट दें, जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार विनिमय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पॉइंट नंबर वन दिया गया है, बाजार विनिमय विशुद्ध रूप से वाणिज्यिक विनिमय का आर्थिक प्रतिरूप है। पॉइंट नंबर टू दिया गया है, बाजार विनिमय विनिमय करने वाले पक्षों को निर्धारित नहीं करता। और पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है, बाजार विनिमय केवल ज्ञात लोगों में वस्तु का अंतरण संभव बनाता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है। तो इनमें से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केवल एक और दो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बाजार विनिमय विशुद्ध रूप से वाणिज्यिक वाणिज्यिक विनिमय का आर्थिक प्रतिरूप है तथा बाजार विनिमय विनिमय करने वाले पक्षों को निर्धारित नहीं करता। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, पहले को कथन ए से और दूसरे को उसके कारण आर से दर्शाया गया है। कथन ए कह रहा है कि वस्तु एवं सेवाएं मनुष्य की सामाजिक एवं जैविक मांगों को अपने आप संतुष्ट नहीं करती और इसका कारण दिया गया है कि मनुष्य में कोई ना कोई संगठित व्यवहार प्रणाली होनी आवश्यक है जो उसे आवश्यक भौतिक संसाधनों को सृजित और प्राप्त करने योग्य बनाती है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कथन ए और कारण आर दोनों सही है और साथ ही साथ कारण आर कथन ए की सही स्पष्टीकरण कर रहा है। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि वस्तु एवं सेवाएं मनुष्य की सामाजिक एवं जैविक भागों को अपने आप संतुष्ट नहीं करती, उसे पूरा करने के लिए किसी न किसी उत्पादन प्रणाली से जुड़ना पड़ता है। मनुष्य में कोई न कोई संगठित व्यवहार प्रणाली होनी आवश्यक है जो उसे आवश्यक भौतिक संसाधनों को सृजित एवं प्राप्त करने योग्य बनाती है। अतः कथन ए और कारण आर दोनों सही हैं और साथ ही साथ कारण आर जो है यह कथन ए की सही स्पष्टीकरण कर रहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में पारंपरिक ग्रामीण जीवन के एक महत्वपूर्ण पहलू जजमानी प्रथा द्वारा ग्राम में जातियों और परिवारों में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं शामिल थीं? पॉइंट नंबर वन दिया गया है अन्योन्याश्रम एवं अन्योन्यता। पॉइंट नंबर टू है सहकारिता एवं द्वंद्व और पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है प्रभाविता एवं शोषण। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केवल एक और तीन। ठीक है, भारत में परंपरागत ग्रामीण जीवन के एक महत्वपूर्ण पहलू जजमानी प्रथा द्वारा ग्राम में जातियों एवं परिवारों में अन्योन्य अन्योन्य श्रम एवं अन्योन्यता तथा प्रभाविता एवं शोषण पाया जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, शहरों में प्रवसन शहरों में प्रवसन के नहीं वरन नैसर्गिक कारकों के कारण जनसंख्या के बढ़ने को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है नगरीकरण, ऑप्शन नंबर बी है आभासी नगरीकरण, ऑप्शन नंबर सी है सांस्कृतिक बहुरंग और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है आंतरिक गतिशीलता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नगरीकरण। शहरों में प्रवसन के नहीं वरन नैसर्गिक कारकों के कारण जनसंख्या के बढ़ने बढ़ने को जो है नगरीकरण कहते हैं। इसका अर्थ केवल ग्रामीण जनसंख्या के नगर में आकर बसना या कृषि से इतर कार्यों में जो है अपने को लगाना ही नहीं, बल्कि वे ग्रामीण व्यक्ति भी जो नगरीय जीवन शैली, मनोवृत्ति, मूल व्यवहार को अपनाते हैं, नगरीय हो सकते हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, हर्बर्ट जे गैंस द्वारा किया गया अध्ययन द अर्बन विलेजर्स निम्नलिखित में से किस एक के संबंध में है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है अमेरिका के अश्वेत, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है स्कैंडिनेवियाई, ऑप्शन नंबर सी है इटालियाई अमेरिकी और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है योरूबा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अमेरिका के अश्वेत। एच जे गैंस द्वारा किया गया अध्ययन द अर्बन विलेजर्स का संबंध अमेरिका के अश्वेत से है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला पॉइंट दिया गया है, नियत विकासी नगर अग्रवर्ती देशी परंपरा का वहन करते हैं। पॉइंट नंबर टू दिया गया है, नियत विकासी नगरों में अंतः सांस्कृतिक संपर्क बार बार स्थापित होते हैं। और पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है, नियत विकासी नगर प्राथमिक नगरीकरण को आगे ले जाते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो इनमें से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केवल एक और तीन, यानी कि केवल एक और तीन के से तात्पर्य यह है कि नियत विकासी नगर अग्रवर्ती देशी परंपरा का वहन करते हैं और नियत विकासी नगर प्राथमिक नगरीकरण को आगे ले जाते हैं। ठीक है, नियत नियत विकासी नगर अग, अग्रवर्ती देशी परंपरा को आगे बढ़ाते हैं, जबकि उनमें जो है अंतर सांस्कृतिक संपर्क बहुत कम होता है तथा ये प्राथमिक नगरीकरण की ओर जो है ले जाते हैं। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एस सेसेन द्वारा वर्णित वैश्विक नगर के विशेष गुण व्यक्त करते हैं? पॉइंट नंबर वन दिया गया है। पॉइंट नंबर वन दिया गया है, वे वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए निर्देश और नीति निर्माण के केंद्र हैं। पॉइंट नंबर टू दिया गया है, वे वित्तीय और विशेषीकृत सेवा फर्मों के प्रमुख अवस्थान हैं। पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है, वे ऐसे बाजार हैं जहां वित्तीय और सेवाओं, सेवा उद्योगों के उत्पाद खरीदे, बेचे या अन्यथा निपटाए जाते हैं। और पॉइंट नंबर फोर दिया गया है, जनसंख्या घनत्व का उच्च स्तर उनकी विशेषता होती है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केवल एक, दो और तीन। वैश्विक नगर की अवधारणा सस्किया सेन, सस्किया सेसेन द्वारा Tokyo, London, Frankfurt, New York, Mumbai और नई दिल्ली नगरों के दृष्टांत पर उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित द ग्लोबल सिटी में किया गया था। विश्व नगर में उनका तात्पर्य उन नगरों से है जो बहुराष्ट्रीय नियमों, वित्तीय संगठनों, परामर्शदाताओं के मुख्यालय हैं। सस्किया सेसेन का कहना है कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया यदि राज्यों के बीच होती है, पर वास्तव में यह प्रक्रिया बड़े-बड़े नगरों के बीच में होती है। इन्हीं नगरों से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है और ये नगर ही पूंजीवाद के विकास के केंद्र हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्थागत संबंधों के निम्नलिखित रूपों पर विचार कीजिए। पहला पॉइंट दिया गया है सामाजिक क्रिया, दूसरा पॉइंट है सामाजिक संस्थाएं, तीसरा पॉइंट है समुदाय और चौथा दिया गया है सामाजिक संबंध। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि मैक्स वेबर ने नगरीय समुदाय का सिद्धांत विकसित करने के लिए उपर्युक्त में से किन किन रूपों को साथ में लिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि केवल दो और चार, यानी कि केवल दो और चार। मैक्स वेबर ने नगरीय समुदाय का सिद्धांत विकसित करने के लिए सामाजिक संस्थाएं एवं सामाजिक संबंध को साथ लिया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, उन सिद्धांतवादियों को क्या कहते हैं जो पूंजीवाद राज की सापेक्ष स्वायत्तता में विश्वास करते हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है करणवादी, ऑप्शन नंबर बी है संरचनात्मक नव मार्क्सवादी, ऑप्शन नंबर सी है बहुलवादी और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है संभ्रांत वर्गवादी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संरचनात्मक नव मार्क्सवादी। पूंजीवाद राज्य, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, एस सेसेन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में निम्नलिखित नगरों के किस समूह का वैश्विक नगर की संकल्पना विकसित करने में अध्ययन किया? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है न्यूयॉर्क, लंदन एवं टोक्यो। ऑप्शन नंबर बी है न्यूयॉर्क, पेरिस एवं बोस्टन। ऑप्शन नंबर सी है लंदन, मिलानो एवं शिकागो और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है टोक्यो, न्यूयॉर्क एवं मास्को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि न्यूयॉर्क, लंदन एवं टोक्यो।
एस सेशन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में न्यूयॉर्क, लंदन एवं टोक्यो का वैश्विक नगर की संकल्पना विकसित करने में अध्ययन किया। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, ज्योतिराव फूले द्वारा किस संस्था या संगठन की स्थापना की गई थी? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सत्य शोधक समाज, ऑप्शन नंबर बी है अनुसूचित जाति संघ, ऑप्शन नंबर सी है बहुजन समाज संघ और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है डी एस फोर। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस सेट में पूछा गया था, जिसका कई लोगों ने सही जवाब दिया था। इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था भावा त्रिपाठी, सोनम गुप्ता, लक्ष्मी सारिन, कोमल राठी, शालिनी मिश्रा, दीपू दिवाकर, अलका सिंह, स्नेहलता स्नेहलता, जितेंद्र सिंह, रश्मि, रामगोपाल सिंह, अमरीन त्यागी, उपमा सिंह, कृष्ण कुमार मिश्रा, वंदना मिश्रा, रीता भास्कर, आरती मिश्रा, अंजलि शर्मा, अर्चना कुमारी, हर्षवर्धन, अनुज कुमार, राजेंद्र यादव, शालिनी मिश्रा, परमेंद्र परमेंद्रा राय, प्रेम बंधनी गुप्ता, अनमोल आर्या, पूजा गुप्ता, निमिषा वर्मा, पूनम शर्मा, डब्लू कुमार, काजल राजपूत, सुधा यादव, राज वर्मा, रानू, आकांक्षा श्रीवास्तव, पिंकी मौर्य, राकेश बाबू, नेहा सिंह, ज्योति ज्योति गुप्ता, शिखा सूरी, अंकिता वर्मा, सुशील कुमार, संध्या मिश्रा, सोनी तिवारी, आराध्या जायसवाल, जयप्रकाश शर्मा, अर्चना श्रीवास्तव, उपमा सिंह, कोमल यादव, छोटू भाई, विनिशा दुबे, सीपी सीपी गौतम, अंकुश पांडे, अमिता तिवारी, राधेश्याम कुमार, मनोज कुमार, अदिति सिंह, शिवा गुप्ता, निक चौधरी, कल्पना सिंह, परमेंद्रा राय, वीरेंद्र शर्मा, राजपूत सैनी, अनामिका गुप्ता, माही शर्मा, रीता पांडे, विनोदसा, वैभव शर्मा, आकांक्षी सिंह, सुमन यादव, अंजू पांडे, पूनम सैनी, मैथमेटिक टीचर डॉली कुशवाहा, पूजा जायसवाल, प्रवीण बेगम, रुपेश द्विवेदी और रेखा राठौर ने, यानी कि इन सभी ने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सत्य शोधक समाज। ठीक है, ज्योतिराव फूले द्वारा किस संस्था संगठन की स्थापना की गई थी? तो यह जो है सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई थी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, किनशिप ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है Irawati Karve, option number B है P N Prabhu, option number C है I P Desai और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है ए एम शाह। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे प्रैक्टिस सेट के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स, आप हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, तो आप वहां से टेलीग्राम चैनल को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। और आप लोग बहुत ही ज़्यादा इसमें व्यूअर्स लगभग काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं, बट टेलीग्राम चैनल पे जो है मॉक टेस्ट बहुत कम लोग, यानी कि तीन सौ से चार सौ लोग ही जो है दे रहे हैं। तो यदि आप जो है मॉक टेस्ट का लाभ उठाना चाहते हैं वो भी फ्री में, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।